नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों, मैं अजीत पांडे आप सभी के लिए आज इस वीडियो में बहुत ही ज़बरदस्त 100 प्रश्न लेकर आया हूं। वीडियो से रिलेटेड जो प्रश्न आप पढ़ रहे हैं इसकी पीडीएफ लेने के लिए आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन पर आपको और भी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। एप्लीकेशन पर आपको रोज़ टेस्ट सीरीज़ भी मिलती है। आप अपडेटेड टेस्ट लगाकर अपने आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी कर सकते हैं। अपने दोस्तों को भी एप्लीकेशन की लिंक शेयर करके और एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए ज़रूर सजेस्ट करिएगा। चलिए अभी हम शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, 100% सौर संचालित स्वास्थ्य केंद्र वाला कौन सा जिला भारत का पहला जिला बना है? तो सूरत जिला पहला जिला बना है। जलियांवाला बाग हत्याकांड किसके द्वारा करवाया गया था या इसमें शामिल कौन था मुख्य? तो माइकल ओ डायर जलियांवाला बाग हत्याकांड में मुख्य रूप से शामिल था। 1526, 1556 और 1761 के तीन ऐतिहासिक युद्ध किस नगर में हुए थे? तो पानीपत हरियाणा में स्थित नगर में ये युद्ध हुए थे। 1784 में कोलकाता में किसने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तो विलियम जोन्स ने 1784 में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। 1815 में कलकत्ता में किसने आत्मीय सभा की स्थापना की थी? तो 1815 में कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय जी ने की थी। 1856 में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके प्रयासों से बनाया गया था? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से 1856 में विधवा पुनर्विवाह कानून जो है बनाया गया था। 1857 के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो मंगल पांडे जी ने 1857 के विद्रोह में अपना बलिदान सबसे पहले दिया था। 1857 की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था? तो चर्बीयुक्त कारतूस का सेना में प्रयोग करने के लिए बाधित करना 1857 की क्रांति का तात्कालिक प्रमुख कारण था। 1857 की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद करके कहां पर भेज दिया था? तो बर्मा यानी कि म्यांमार में 1857 में क्रांति के बाद में अंग्रेजों ने मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद करके भेज दिया था। 1912 में अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने 1912 में अल हिलाल समाचार पत्र शुरू किया था। 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस जी ने किस दल की स्थापना की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। 1984 में भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के रिसाव से हुई थी? तो methyl isocyanate M I C MIC gas भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा क्या कहलाती है? तो इसे हम कर्क रेखा कहते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। 38वीं पैरेलल लाइन किन दो देशों को बांटती है? तो उत्तर और दक्षिण कोरिया को दो हिस्सों में 38वीं पैरेलल लाइन बांटती है। 42वें संशोधन द्वारा प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? तो समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द 42वें संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए थे।
एनसीसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1948 में एनसीसी की स्थापना हुई थी। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? तो 1961 में एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी। आरबीआई के नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता कितने समय तक की होती है? तो तीन माह तक की चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता होती है। सार्क या दक्षेस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो काठमांडू, नेपाल में सार्क या दक्षेस का मुख्यालय स्थित है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पेरिस, फ्रांस में यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो विज्ञान के क्षेत्र में यूनेस्को के द्वारा कलिंग पुरस्कार दिया जाता है। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया था? तो सूरत, गुजरात में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना लगाया था। अजंता की गुफाओं में चित्रकारी किस धर्म से संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है अजंता की गुफाओं में चित्रकारी। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप समूह हैं? तो 324 द्वीप समूह हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो द हेग, नीदरलैंड या हॉलैंड भी आप इसे पहले कहते थे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो काले रंग का दिखाई देता है बाह्य आकाश अंतरिक्ष यात्री को। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो स्विट्जरलैंड के लुसान में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्थित है। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल सम्राट था। अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा किस उपलक्ष्य में बनवाया था? तो गुजरात की विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा बनवाया था। अजंता और एलोरा की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में अजंता और एलोरा की गुफाएं स्थित हैं। अंटार्कटिका में प्रथम भारतीय स्थायी प्रयोगशाला को क्या नाम दिया गया था? तो दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिका में प्रथम भारतीय स्थायी प्रयोगशाला को नाम दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखने की जिम्मेदारी संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग की है? तो सुरक्षा परिषद की जिम्मेदारी होती है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने की। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो राकेश शर्मा जी अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय हैं। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो यूरी गागरिन, जो कि रूस से थे, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस मनाते हैं। अमजद अली खान को कौन सा वाद्य यंत्र बजाने के लिए जाना जाता है? तो सरोद के वादन में अमजद अली खान प्रसिद्ध हैं। अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है? तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है अमरकंटक। नर्मदा के अलावा सोन और जोहिला नदी भी निकलती है अमरकंटक से। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? तो गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी। अमेरिका की खोज किसने की थी? तो चौदह सौ बानवे में क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो जॉर्ज वॉशिंगटन अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे। अमेरिका ने कौन सा राज्य 1867 में रूस से खरीदा था? तो अलास्का को अमेरिका ने 1867 में रूस से खरीदा था। अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम कब गिराया था? तो 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया था। अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो 4 वर्ष का होता है। अयोध्या किस नदी के किनारे है? तो सरयू नदी के किनारे स्थित है अयोध्या।
अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो गुरु शिखर अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है। अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए थे? तो 1961 में शुरू हुए थे। अर्थशास्त्र का जनक कौन कहलाता है? तो एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था? तो 1969 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार शुरू हुआ था। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? तो चाणक्य कौटिल्य भी जिन्हें कहते हैं अर्थशास्त्र के लेखक थे। अलीगढ़ आंदोलन किससे संबंधित है? तो सर सैयद अहमद खान से अलीगढ़ आंदोलन संबंधित है। अशोक के अधिकांश शिलालेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? तो 24 तीलियां होती हैं। असम का पुराना नाम क्या है? तो कामरूप असम का पुराना नाम है। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। आईने अकबरी का लेखक कौन था? तो अबुल फजल आईने अकबरी का लेखक था। आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों दिखाई देते हैं? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण आकाश में तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से संबंधित है आगा खां कप। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई? तो एथेंस यूनान में अठारह सौ छियानवे में आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई थी। अनुवांशिकता के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने अनुवांशिकता के नियम का प्रतिपादन किया था। आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। आर्य समाज की स्थापना कब और कहां पर की गई थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने मुंबई में 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी। इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय कौन था? तो मिहिर सेन इंग्लिश चैनल पार करने वाले पहले भारतीय थे। इंटरनेट द्वारा संदेश भेजना क्या कहलाता है? तो इसे हम ईमेल करना कहते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो Byomesh Chandra Banerjee, W C Banerjee Indian National Congress के प्रथम अध्यक्ष थे। इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर स्थित है? तो देहरादून में इंडियन मिलिट्री एकेडमी स्थित है। इंडिया गेट कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है इंडिया गेट। इंसुलिन का प्रथम इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह के उपचार में इंसुलिन का प्रयोग होता है। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना किसने की थी? तो लॉर्ड कर्जन ने इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना की थी। एलिजा परीक्षण किस रोग के पहचान के लिए किया जाता है? तो एड्स रोग की पहचान के लिए एलिजा परीक्षण करते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली किस धातु से बनाई जाती है? तो नाइक्रोम नामक धातु से इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली बनाई जाती है। ईमेल के जन्मदाता कौन है? तो रे टॉम लिंसन ईमेल के जन्मदाता हैं। उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है, क्यों? तो क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसलिए उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? तो शिप्रा नदी के किनारे उज्जैन बसा हुआ है। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो 22 दिसंबर को होता है।
उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो यह देशांतर रेखा कहलाती है। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो हिमाद्री नाम से उत्तरी ध्रुव में भारत का अनुसंधान केंद्र है। उत्तरी भारत में सर्दियों में वर्षा का कारण क्या है? तो पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी भारत में सर्दियों में वर्षा का प्रमुख कारण है। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो संसद सदस्य मिलकर उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो तबला नामक वाद्य यंत्र से उस्ताद जाकिर हुसैन संबंधित हैं। एक अश्वशक्ति कितने वॉट के बराबर होती है? तो 746 वॉट के बराबर एक अश्वशक्ति होती है। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? तो माइकल फेल्प्स तैराकी में एक ओलंपिक में इन्होंने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते थे। एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो 1024 बाइट होते हैं एक किलोबाइट में। एक ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो इसे हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो वित्त मंत्रालय के सचिव के एक रुपए के नोट पर हस्ताक्षर होते हैं। एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो बहत्तर बार एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय धड़कता है। एक्जिमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो त्वचा को प्रभावित करता है एक्जिमा। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो रॉन्टजन ने एक्सरे का आविष्कार किया था। एलपीजी गैस में क्या होता है? तो ब्यूटेन भरी होती है एलपीजी गैस में। एलबीडब्ल्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यह क्रिकेट खेल से संबंधित शब्द है। एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया का नोबेल पुरस्कार कहलाता है। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क क्या है? तो बॉक्साइड एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क है। ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो फिल्म क्षेत्र में दिया जाता है ऑस्कर पुरस्कार। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो केरल का प्रसिद्ध त्यौहार है ओणम। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? तो चार वर्षों के बाद ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? तो अभिनव बिंद्रा जी हैं। ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो साइना नेहवाल बैडमिंटन खेल से संबंधित हैं। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। तो दोस्तों ये थे हंड्रेड क्वेश्चंस के वीडियोस। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां से आपको पीडीएफ, टेस्ट सीरीज और भी बहुत कुछ मिलेगा। आप अपने दोस्तों को भी ज़रूर सजेस्ट करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।